Hi guys, welcome to my YouTube channel Venus cricket betting. कैसे हैं आप सब लोग? I hope सभी अच्छे होंगे। तो आज हम एक और अपनी IPL की टीम का preview करने जा रहे हैं। ये मेरी फेवरेट टीमों में से एक रही, इसने बहुत पैसा बना के दिया है <laughs> और मैं इसको पपलू टीम बोलता हूँ। ये ऑल टाइम पपलू है, जिस तरह से ब्रिस्बेन हीट है ना ऑल टाइम पपलू, उस तरह की ये टीम है ऑल टाइम पपलू। तो सबसे पहले हम डिस्क्लेमर बाबू आ जाते हैं। This game involves an element of financial risk and may be addictive. Please play responsibly at at your own risk. Second thing, also this video for only for those country where betting is legal. भैया पहली बात तो ये गेम बहुत जोखिम भरा है, इसको ना खेलें, खेलें अपने रिस्क पे खेलें। दूसरी बात, ये वीडियो उन कंट्री के लिए जहाँ बेटिंग लीगल है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हमारा वीडियो का टाइटल है आज का, रॉयल्स का वनवास ख़त्म। जी हाँ, IPL को शुरू हुए चौदह साल हो गए हैं और चौदह साल में कहते हैं ना भगवान श्री राम का जो वनवास था वो ख़त्म हुआ था। मुझे लगता है रॉयल्स का वनवास भी अब ख़त्म होने वाला है। चौदह साल से उन्होंने मौज नहीं ली है। सो टेक्निकली देखूँ तो जैसे इनकी स्क्वाड है, जिस तरह की स्क्वाड टीम बनाई गई है इनकी इस बार, सो मुझे लगता है कि इनका वनवास ख़त्म होने का समय आ गया है। चलिए बात करते हैं इनके प्लेइंग इलेवन के या फुल स्क्वाड के बारे में। इनका स्क्वाड है Sanju Samson, आप जानते हैं destructive player, Jos Buttler another destructive player, Jaiswal ये लग नहीं रहे थे लेकिन ये भी लास्ट सीजन में देखा है कुछ बड़े अच्छी पारी खेली हैं। राशि वंडर डूसन एक और अच्छी साइनिंग इन्होंने की है मिडिल ऑर्डर को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, ऑल दो इनको ज़रूरत मेरे ख्याल से नहीं है। नाथन कुल्टर-नाइल एक और इंप्रेसिव साइनिंग, ऑलराउंडर हैं। मैं इनको ऑलराउंडर में काउंट करता हूँ। लोग इनकी बॉलिंग की बात करते हैं पर मुझे इनकी बैटिंग बहुत इंप्रेसिव लगती है। मैंने जितना भी देखा है इनको हमेशा लंबे छक्के मारते हैं और स्टेबल बेस होके मारते हैं। I don't know Australia ने इनमें इन्वेस्ट क्यों नहीं किया। ये एक फुल टाइम ऑलराउंडर बन सकते हैं नंबर छः पे खेलने के लिए, जैसे बेन स्टोक्स हैं या एंडी फ्लिंटॉफ थे एक समय में, इस टाइप से। बॉलिंग में उतने कारगर नहीं है, लक खराब भी देखा है मैंने इनका, मार बहुत खाते हैं। जिमी नीशम नंबर छः सात पे खेलते हैं, मैच को फिनिश करते हैं, न्यूजीलैंड के लिए भी करते हैं और अच्छे प्लेयर। मिचेल वेस्ट साइनिंग <laughs> मुझे पता नहीं क्यों साइन किया गया इनको, इनके बस का खेलना नहीं IPL. एक वर्ल्ड कप में एक पारी खेली, उसके अलावा इनका कुछ इनके पास ऐसा नहीं है कि जिसके ऊपर इनको टीम में लिया जाए। शुभम गरवाल आ, मैंने देखा नहीं इनको इतना। ध्रुव जुरेल ये अंडर नाइनटीन में थे शायद, इनको भी उतना नहीं देखा। कुलदीप यादव को भी इतना नहीं देखा। कुलदीप सेन, करुण नायर इंप्रेसिव साइनिंग, मौका शायद नहीं मिलेगा इनको, लेकिन अगर इनको आप टॉप ऑर्डर में मौका दें तो ये एक बहुत ही अंडररेटेड प्लेयर हैं। अगर इनको आप किसी टीम में सेटल तरीके से मौका देते हैं चौदह मैचों में, तो ये आपको कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस देने वाले प्लेयर हैं। तेजस बरोका देखा हुआ नहीं है उतना इनको। अनुनय सिंह भी सेम। ओबेड मैकॉय, देखिए Rajasthan Royals और आपको पता होगा जो एक सीपीएल में टीम है बारबाडोस, बारबाडोस रॉयल्स, ये दोनों सेम ओनर्स के पास हैं आज की डेट में। तो ओबेड मैकॉय बारबाडोस के लिए खेलते हैं, वहाँ से उठा के लाए इनको।
Navdeep Saini impressive signing, one more. KC Cariappa, आ, ये कुछ खास काम के नहीं है अब। रियान पराग, ओ वाह, ये फ्यूचर टैलेंट है। इनकी मैंने लास्ट टू लास्ट कुछ पारी देखी थी और वो ज़बरदस्त तरह से खेलते हैं। इनको भी अगर मौका मिले कंसिस्टेंट तौर पे, मैनेजमेंट इन पर भरोसा दिखाए तो ये आपको मैच जिता के देंगे ही देंगे। ये इंडियन टीम में भी ज़रूर आएंगे, आ, बहुत दूर नहीं है, दो तीन साल मान के चलिए, ये गेम के अपनी पीक पे होंगे, ज़रूर आएंगे। युजी चहल, चतुर चालाक चहल इनको बोला जाता है और हैं भी, छोटे कद के हैं लेकिन जो दिल है इनका वो बहुत ही बड़ा है। जिस तरह से फ्लाइट देते हैं बॉल्स को, मतलब कि क्रिस गेल हो सामने या रसल हो या पोलार्ड हो, भाई दम चाहिए बंदे। Prasidh Krishna another impressive signing. मैंने अपनी वेस्ट इंडिया वेस्ट इंडीज़ की वीडियो में कहा था कि ये जो है तीन बॉलर के नाम लिए थे, जोसेफ, कृष्णा और मेरे ख्याल से होल्डर, और उसमें एक मैच में ये मैन ऑफ the match बने थे। मैंने विकेट को देख के कहा था। सेम मैं यहाँ भी कहूँगा, ये Rajasthan Royals के लिए अच्छा करने वाले सीजन। देवदत्त पडिक्कल आरसीबी से निकले, यहाँ पर आए, अच्छी साइनिंग। I don't know कि वो इन्हें कहाँ फिट करेंगे, कैसे फिट करेंगे। ओपनिंग पर आएंगे तो बटलर को नीचे लाना पड़ेगा। Shimron Hetmyer another wonderful signing, अगर इनको मौका मिलता है पाँच छः पर चार पर तो ये आपको अच्छे मैच जिता के दे सकते हैं। दिल्ली से खेले थे, अच्छा खेले थे। Trent Boult मुंबई से निकले हैं, अच्छे बॉलर हैं, ये भी अच्छा करने वाले हैं। Same about Ashwin, another impressive signing. अब अश्विन और बटलर सेम टीम में हो गए तो अब अश्विन बटलर को मैन कार्ड कैसे करेगा? <laughs> मैन कार्ड समझते हैं ना, जो उन्होंने अश्विन ने किया था, नॉन स्ट्राइक पर खड़े होकर बटलर को रन आउट किया था। खैर चलिए, तो प्रोबेबल इलेवन जो मुझे लगती है, जो मेरे हिसाब से होनी चाहिए, मैं खिलाता जायसवाल और पडिक्कल को मैं ओपनिंग कराता, वन डाउन सैमसन, चार बटलर। अब लोग कहेंगे आपने बटलर को ओपनिंग क्यों रखा? भैया देखो, अगर पडिक्कल को फिट करना है तो ऑब्वियसली बात है आपको उनको ऊपर ले जाना पड़ेगा, बटलर को चार पर लाना पड़ेगा। बटलर ने अपने करियर छः से स्टार्ट किया था, चार पे खूब खेले, मैच फिनिश बहुत कर चुके हैं वो नंबर चार पर खेल के, और वो किसी तरह से कम नहीं है। वो एंड में हिटिंग कर लेते हैं, स्पिन को अच्छा खेल लेते हैं, रोक के खेल लेते हैं, मार के खेल लेते हैं। सो मेरे ख्याल से उनका चार पे खेलना इस टीम को परफेक्ट बैलेंस देता है। अगर ऊपर से विकेट गिरते हैं तो वो संभाल सकते हैं, अगर विकेट नहीं गिरते तो एंड में वो तो फोड़म फाड़ी, खैर वो है ही डिस्ट्रॉयर। पाँच पे हेटमायर को मैंने लिया है क्योंकि जैसे इनकी दिल्ली से साइनिंग चल रही है, ये अच्छा खेले हैं, इनको मैच फिनिश करने की स्किल्स इनकी प्रूव हो रही है, तो पाँच पे हेटमायर, छः पे प्रयाग, नो वंडर क्योंकि लास्ट कुछ सीजन से इसी डाउन पे खेल रहे हैं। सात पे मैंने रखा है नीशम को, ऑलराउंडर हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों का ऑप्शन देते हैं, हालांकि बॉलिंग में मार खा लेते हैं। अश्विन, अब देखिए इसमें बॉलिंग में रखी है अश्विन, बोल्ट, कृष्णा, चहल, दो स्पिनर अश्विन चहल, दो फास्ट बॉलर बोल्ट और कृष्णा, एक मीडियम पेसर होगा आपके पास नीशम, एक आपके पास जो ऑलराउंडर है वो प्रयाग है। तो यानी कि चार चौक सोलह ओवर जो है वो बॉलर्स में बढ़ जाएंगे सीधे सीधे, चार ओवर नीशम और प्रयाग में बटेंगे। ये मुझे इस टीम में एकमात्र एक वीक पॉइंट लगा कि अगर मैं मुझे यहाँ पे एक स्लॉट फिल करना हो तो कैसे करूँ। मुझे यंग प्लेयर जो उनका आइडिया नहीं है, अदरवाइज अगर आप देखो, मैं यहाँ पे नीशम की जगह कुल्टर को लाता हूँ तो बैटिंग हल्की सी वीक हो जाती है, नंबर छः तक की बैटिंग दिखती है, फिर सात के बाद थोड़े से लोअर मिडिल ऑर्डर के ऑलराउंडर बचते हैं। अगर मैं नीशम को हट लेता हूँ, कुल्टर हटाता हूँ, तो एक बॉलर कम पड़ता है। तो अगर इनके पास कोई ऐसा इंडियन प्लेयर हुआ जो बैटिंग बॉलिंग दोनों कर लेगा तो इनका काम बन जाएगा। उस केस में ये पेडिकल को या, या जायसवाल में से एक को ड्रॉप करके वहाँ पर उस प्लेयर को खिला सकते हैं, तो उनका एक ऑप्शन बढ़ जाएगा। I am sure इनके पास कोई ना कोई होगा। बात करते हैं स्ट्रेंथ की, तो मैंने इससे स्ट्रॉन्गेस्ट इनकी टीम कभी देखी नहीं है, क्योंकि हर बार ना ये लूप होल छोड़ देते थे अपने इलेवन में, इस बार नहीं है। जो मैंने बताया एक को छोड़ के उसको फिलअप कर लेते हैं तो सब चंगा सी। दूसरी बात, बैलेंस साइड है और क्वालिटी है दोनों डिपार्टमेंट में। देखो Samson quality player, Buttler quality player, Hetmyer quality player. ऊपर अगर ओपनिंग के हिसाब से आप देखें, जायसवाल और पडिक्कल, ये दोनों में भी क्वालिटी है। हाँ, ये क्रिस गेल और एवन लू जैसे खतरनाक नहीं है, लेकिन अपना काम करना बखूबी जानते हैं। छः ओवर में आपको बयालीस पैंतालीस का पावर प्ले आपको दे देंगे, उसके बाद का काम सैमसन, बटलर, हेटमायर संभाल लेंगे। और एंड में प्रयाग और नीशम भी बल्ला बजा ही लेते हैं, बढ़िया हिटिंग कर लेते हैं, तो आपको एक अच्छे रेस्पेक्टेबल स्कोर पहुंचा लेंगे। उसके बाद बॉलिंग में जब आते हैं तो आपके बॉलर भी हैं वो स्कोर डिफेंड करने के लिए। आपके पास चहल है, आपके पास अश्विन है, बोल्ट है, कृष्णा है। सोलह ओवर आपके पास अच्छे पड़े हैं, सिर्फ चार ओवर हैं जो आपके लूप होल्स वाले हैं, आप बोल सकते हैं, तो कहीं ना कहीं वो गेम में छुप जाते हैं चार ओवर। थर्ड पॉइंट है, they will be more lethal. देखिए, जब ये सवाई मानसिंह स्टेडियम में आएंगे ना खेलने, मेरे ख्याल जब इंडिया मैच होंगे प्रॉपर ये लोग जयपुर में खेलेंगे, आप ये मान के चलिए कि फिर तो ये बहुत ही खतरनाक हो जाएंगे, क्योंकि जयपुर का जो स्टेडियम है वहाँ पर लेट स्विंग होता है बॉल फास्टर्स का, और बड़ा ग्राउंड है, स्पिनर्स को भी हेल्प मिलती है, तो फिर तो ये बहुत ही खतरनाक होने वाले हैं। हाँ, इस बार जैसे पुणे का ग्राउंड है वो उनको सूट करेगा, डी वाई पाटिल उतना सूट नहीं करेगा, ब्रेबॉर्न सूट करेगा और आपका वानखेड़े सूट नहीं करेगा। <laughs> मतलब उनकी बैटिंग को सूट करेगा, बॉलिंग को सूट नहीं करेगा। लेकिन जब ये जाएंगे जयपुर खेलने तो इनका मान के चलिए पूरा गढ़ बन जाएगा वो। अच्छा गाइस, ये मेरा चैनल है, आप सभी से फिर से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को आप यूट्यूब हो चाहे टेलीग्राम हो, मैं इतना आपके लिए हार्डवर्क करता हूँ, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें यार। और हाँ, दूसरी बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये मेरे चैनल का लिंक है टेलीग्राम का, तो आप प्लीज़ इसी लिंक पे क्लिक करके मेरे तक आइएगा। अगर आप गलती से किसी और चैनल में हैं तो आप वेरीफाई कर लीजिए आप किस चैनल में हैं। और ये मेरा यूज़र नेम है @AskVenus, आप इसी पर आके अगर आपको मुझसे लिंक लेंगे तो आप जाहिर सी बात है आपको मैं मिलूंगा, अदरवाइज पता नहीं कौन। अच्छा, बात करें वीकनेस की, तो उनकी दो वीकनेस हैं, सिर्फ दो। सबसे पहली सबसे बड़ी इनकी फिशी मैनेजमेंट। ये पता नहीं क्या करते हैं, हर साल क्वालिटी प्लेयर लेते हैं फिर उनको बेच देते हैं। जी हाँ, बेच देते हैं, यानी किसी और से ट्रेड ऑफ कर लेते हैं। यानी किसी को मान लो उन्होंने सात करोड़ में लिया, दस में उसको छोड़ दिया, तीन करोड़ ऐसे कमा लिया। भाई टीम चला रहे हो या मछली बाजार में हो आप, तो ये समझ नहीं आता इनका।
और आपने देखा होगा कि राजस्थान हमेशा से ऊट पटांग तरीके से मैच हारती है, समझ ही नहीं आता। पाँच ओवर में तो रस्ते चाहिए चेज़ करवा देते हैं। लास्ट ईयर तो एक ओवर में चार रन चाहिए थे, वो इन पर चेज़ नहीं हुए मेरे ख्याल से। इन्हीं का मैच था, किसका मैच था? नहीं नहीं, वो तो डिफेंड हो गया था खैर, पर इनका कई बार देखा है हमने कि जीता हुआ मैच ही हार जाते हैं। दूसरी बात, इनका जो फोर्थ फॉरेन प्लेयर स्लॉट है जो मैंने आपको अभी बताया कि अगर ये कोल्टन को लेते तो निशम को ड्रॉप करना पड़ेगा, बैटिंग वीक होती है। निशम को लेते हैं तो कोल्टन को ड्रॉप करना पड़ेगा, एक बॉलिंग वीक होती है। तो ये ये दो ऑप्शन अगर मैं अगर मैं आपसे छोटे मोटी बातों को हटा के एक पॉइंट में बात अगर कहूँ तो भैया कप प्रेडिक्शन हमारी ये है कि इनको टॉप चार में पहुँचने से कोई नहीं रोक सकता अगर ये ईमानदारी से खेले। तो उम्मीद करते हैं चौदह साल हो गए ये ईमानदारी से खेलेंगे और मेरा ऐसा दिल कहता है कि ये ज़रूर पहुँचेंगे। बाकी जब मैं IPL का preview करूँगा एक एक उसको एक मिला जुला के सारा सारी टीमों का, तो उसमें मैं अपने टॉप चार बताऊंगा कि कौन से टॉप चार पहुँचेंगे मेरे हिसाब से। वैसे देखो IPL के टॉप चार बारे में कहना थोड़ा इसलिए मुश्किल है क्योंकि कई प्लेयर नाम वापस ले लेते हैं, कोविड हो जाता है, थोड़ा मुश्किल होता है वो। लेकिन फिर भी मैं जो एक साझा मिला के करूँगा preview, उसमें बताऊँगा इसके बारे में। चलिए अभी के लिए इतना ही, इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। आप सभी से फिर से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब।